Welcome to my channel. और आज हम Question Paper 2020 के न्यूमेरिकल सोल्व करेंगे। अब जैसे नेक्स्ट न्यूमेरिकल हमारे पास कुछ इस तरीके से, इफ का मतलब वही गिवन वाई है ये। अब डायरेक्ट ही एक लाइन का आंसर है ये, आगे बच्चों वाली चीज होगी। क्या पढ़ोगे, फंक्शन की पावर फंक्शन। ये बात कैसे पता चली, कह दो प्लस वन क्लास में एक्स और वाई वेरिएबल को या फिर फंक्शन को, वो आपकी ऊपर ही ये चीज़, ठीक है ना। तो मतलब दो ही होते हैं प्लस वन क्लास में, याद रखने का तरीका। तो कह दो मैंने यहाँ पर एक्स से या फिर एक्स और वाई के हिसाब से बात कर सकते हो, ठीक है ना। तो फंक्शन की पावर फंक्शन, तो वहाँ पर देखो एक लाइन का आंसर तो यहाँ से निकल जाएगा, सही है। और वहाँ पर काम की बात क्या बताई थी कि ये चीज़ डायरेक्ट सोल्व नहीं होती, मतलब दोनों साइड सबसे पहले लॉगरिथमिक फंक्शन लेना पड़ेगा। तो इस तरीके से वर्किंग रूल ये बता था इस टाइप का, एक लाइन का आंसर है, आगे बच्चों वाली चीज़ होगी, लो कर लो कैलकुलेट, सही है। तो अब देखो, अब फिर से यहाँ पर लॉग की प्रॉपर्टी यूज होगी, लेकिन फंक्शन की पावर फंक्शन वाली चीज़ तो है दो में है, तंग करेगी आपको अगर डायरेक्टली दोनों साइड लॉग ले लिया तो, ठीक है, उस चीज़ का कोई फायदा होगा नहीं। तो इसी वजह से एक को यू मान लो, एक को वी मान लो, सिंपली, सही है, ठीक है ना। वो क्यों तंग करेगी चलो उसके बारे में बता देते हैं आपको, लेकिन उससे पहले ये स्टेप काम का, यहाँ पर ये वाली चीज़ कि taking logarithmic on both side, सही है, ये बात आपको यहाँ से पता चल जाएगी, सही है। तो बस अप्लाई कर दो, लेकिन उससे पहले एक बार मतलब इसी को आप कन्वर्ट कर लेना ये चीज़, लेट वाई, इसको यू मान लो और इसको वी मान लेना, बीच में एक लाइन और लिख देना आप, सही है। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि हमने लेट कर लिया कि यू तो बराबर इसके, सही है, और v बराबर है इसके। U और v भी कोई नए वेरिएबल को या फिर फंक्शन है, काम की चीज ये भी है। तो इस तरीके से, सही है। अब यहाँ पर कह सकते हो आप taking log on both side, ठीक है ना, ये स्टेप यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा, तो इस तरीके से, सही है। तो दोनों केसों में इंक्लूड होगा क्योंकि दोनों जगह है, तो दोनों को अलग अलग सोल्व कर लेते हैं हम, सही है। तो देखो अब यहाँ पर लॉग लोगे तो आप क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ यू. यहाँ पर अब लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई करने के लिए ये चीज़ होती है, सही है। डायरेक्ट ही एक स्टेप में ये काम कर दे, मतलब लॉग ऑफ ए की पावर बी लिखा तो प्रॉपर्टी क्या कहती है कि पावर आगे आ जाती है डायरेक्ट ही। तो यहाँ पर लॉग अप्लाई करोगे तो यहाँ पर पावर डायरेक्ट आगे आ जाएगी, हम एक स्टेप मतलब डायरेक्ट लिख रहे हैं, सही है। लेकिन ये चीज़ तो गलत है, क्यों, लॉग ऑफ ये पूरा क्या पढ़ा जाएगा, ए पढ़ा जाएगा, इसके बाहर लॉग लेना था, इस बात का ये मतलब हुआ, सही है, तो मतलब यहाँ पर डबल लॉग हो जाएगा इस तरीके से, सही है। सेम बात यहाँ पर आप अप्लाई कर देना कि लॉग we किसके बराबर हो जाएगा इसी तरीके से, कि मतलब सबसे पहले पावर आगे आ जाएगी और इनटू में लॉग ऑफ ये ए पर आ जाएगा, तो इस तरीके से, सही है। कर लो कैलकुलेट। तो यहाँ पर अब डायरेक्टली डिफ्रेंशिएट कर देना, इससे अगला स्टेप और कुछ भी नहीं, सही है। लिखना चाहो तो लिख सकते हो आपकी differentiating with respect to x, इस वजह से। तो फिर क्या हो जाएगा, लॉग, लॉग का डिफ्रेंशिएशन क्या बता था कि वन बाई जो भी है लिख देना, सही है, और इनटू में बेस का भी होगा, या फिर लॉग के लिए मतलब लॉगरिथमिक एक फंक्शन है, ये कह देना यू क्या हो जाएंगे पहली सेट के एलिमेंट, अगर फंक्शन के हिसाब से कोई चलना चाहता तो, या फिर डायरेक्टली सबसे पहले लॉग का होगा इस तरीके से one by as it is, ये पूरा लॉग के लिए एक्स पढ़ लेना, सही है। तो वन बाई एक्स इंटू में फिर एक्स का कह देना, यहाँ पर यू है तो यू का विद रिस्पेक्ट टू एक्स क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर you constant नहीं है, जीरो मत लिख देना आप, यू और वी कोई नए वेरिएबल को या फिर फंक्शन को, तो इस तरीके से, ठीक है ना। तो बस कैलकुलेशन है यहाँ पर और कुछ भी नहीं। तो इसी तरीके से यहाँ पर हमें मतलब एक्स से, ठीक है ना, एक्स और एक्स इंटू में है, u into v rule apply हो जाएगा, मल्टीप्लाई वाला रूल, ठीक है ना, डिफ्रेंसिएशन का। और क्या बताया था मल्टीप्लाई का रूल कि एक को एज it is रख लेना आप, ठीक है, दूसरे का कर देना, यहाँ पर दूसरा ये है, ठीक है ना। तो इसका differentiation with respect to x direct calculation लिख दें हम, तो मतलब सबसे पहले इस लॉग का होगा, इस लॉग का क्या कहेगा वन बाई जो उसका अंदर है, ठीक है ना, इस पूरे को, इस लॉग के लिए इस पूरे को एक्स पढ़ लेना आप, सही बात है, पढ़ लोगे तो उसी को डिवाइड कर देना इनटू में, फिर इस लॉग पर बात जाएगी, ठीक है, तो इस लॉग के लिए फिर से वही वन बाई एक्स हो जाएगा अब की बार, इनटू में फिर एक्स का होगा। डिफ्रेंसिएशन की वही बात है, कौन सी ये वाली, सबसे पहले पावर का, फिर बेस का, फिर मल्टीप्लाई, मतलब यहाँ पर एंगल को या फिर नंबर को, ये वाली चीज़ है, ठीक है ना। जब तक डिफ्रेंसिएशन कंप्लीट ना हो जाए मल्टीप्लाई में चीज़ें चलती रहती हैं, सही है। और u into v rule apply करना था तो एक बार तो पहला एज it is दूसरे का कर दिया, फिर बीच में प्लस का साइन, अब की बार अपोजिट कर देना आप, दूसरा एज it is, सही है, इस तरीके से। और पहले का होगा पहला एक्स, तो एक्स का with respect to x one हो जाए, कैलकुलेशन और कुछ भी नहीं, ठीक है। सेम बात यहाँ पर कर लो अप्लाई, तो सबसे पहले लॉग we का, लॉग का क्या हो जाएगा वन बाई जो भी एज it is है, या फिर इसको एक्स पढ़ लेना वन बाई एक्स, वो आपके ऊपर किस तरीके से इन बातों को लेकर चल रहे हो। इनटू में वी का, तो वी का with respect to x, v भी कोई नया फंक्शन है, ठीक है। अब सेम है ये तो सेम है ना, और जो, जो चीज़ें सेम हो तो और मल्टीप्लाई में हो तो पावर ऐड हो जाती है। यहाँ पर पावर वन थी, वन वन दोनों की, तो वन प्लस वन टू हो जाएगी, या फिर लिखो आप इसको इस तरीके से, सही है। अब यहाँ पर पावर रूल अप्लाई कर दो। सबसे पहले ये बात लीजिए इसका डिफरेंस अब आपके ऊपर है ये, मतलब लॉग एक्स का होल स्क्वायर ना लिखो तो u into v rule apply भी कर सकता कोई, अगर करना चाहे तो आपके ऊपर है, ठीक है ना। तो सबसे पहले पावर रूल क्या कहेगा, पावर आगे डिफ्रेंसिएशन का पावर रूल, पावर आगे पावर में से एक कम, तो टू माइनस वन वन हो जाएगा, लिखा ना लिखा एक चीज। इनटू में सबसे पहले पावर, फिर बेस का, बेस क्या आपका लॉग एक्स, तो लॉग एक्स का डिफ्रेंसिएशन वन बाई जो भी यहाँ पर है लिख दिया, ठीक है। और इनटू में अंदर वाले का मतलब एक्स का, एक्स का with respect to x one हो जाएगा। बच्चों वाली कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, तो इस तरीके से, ठीक है। तो बस यहाँ पर कुछ नहीं, आपने हमें यहाँ पर केवल इस तरीके, क्योंकि देखो y इस तरीके से है तो यहीं पर d y by d x किसके बराबर हो जाएगा, d y by d x मतलब differentiation with respect to x. तो सबसे पहले u का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, फिर v का विद रिस्पेक्ट टू एक्स, मतलब इस कंडीशन पर पुट करना है, फिर को इस इक्वेशन में रिजल्ट पुट करना है आपने। मतलब d u by d x एक साइड रख लो और d v by d x एक साइड रख लो, दोनों को ऐड कर देना। तो इस तरीके से मतलब ये u हटाना होता है यहाँ से, और u क्या था जो हमने लेट किया था, ठीक है ना, ये वाला इससे अलग, सही है। तो डायरेक्ट ही मतलब फाइनल आंसर लिख दें तो कुछ इस तरीके से रहेगा। जैसे तो मतलब जैसे d y by d x तो ये था आपका, ठीक है ना, d u by d x वो आपकी चॉइस है, मतलब फ्रॉम वन इस तरीके से लिखना चाहो तो इस तरीके से, सही है। तो बस यहाँ पर कितना हो जाएगा, d y by d x निकालना था आपने, तो d u by d x की value one by u into d u by d x था, तो यू उस साइड मल्टीप्लाई में चला जाएगा और यू की जो भी वैल्यू थी, ठीक है ना, उसको पुट कर लो। जैसे कि यू इसको माना था हमने, सही है, और इनटू में जो भी वैल्यू आई है हम इस कंडीशन से वैल्यू निकाल रहे हैं, ये यहाँ पर डिवाइड में उस साइड मल्टीप्लाई में और जो भी रिजल्ट है पुट कर रहे हैं, सही बात है। तो आगे कैलकुलेशन कुछ इस तरीके से रहेगी, तो जैसे इस तरीके से था, ठीक है ना, और इनटू में वन बाई एक्स था, फिर प्लस का साइन, यहाँ पर u into v rule apply किया था जैसे हमने, ठीक है ना, और फिर log ऑफ log x था, तो इस तरीके से ये है पूरा, मतलब d u by d x की वैल्यू केवल और केवल प्लस का साइन, प्लस ये वाला प्लस कौन सा है, ये वाला है, ठीक है ना, इस तरीके से। और d v by d x जैसे हमारे पास वो वैल्यू इस तरीके से थी, ठीक है ना, तो मतलब ये अटके कुछ इस तरीके जो भी वैल्यू थी पुट कर देना। तो v जिसको भी मानना था, तो v था आपका ये कि x की पावर log x, तो अंदर वाले उसका रिजल्ट पुट कर देना, log x का होल स्क्वायर, तो उसको इस तरीके से लिखा था हमने, कैलकुलेशन है, सही बात है। तो इस तरीके से और बाद में मतलब इस तरीके से, ठीक है ना, इतना ही लास्ट में लिख देना, यही आंसर है, ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं करना होता। मेन क्या है इस न्यूमेरिकल में सीखने की बात जो सबसे पहले बताई थी, हर न्यूमेरिकल को अगर आप एक वर्ड में डिफाइन कर सकते हो तो बेस्ट है। यहाँ पर कह दो फंक्शन की पावर फंक्शन तो डायरेक्ट ही। मेन बात एक और है यहाँ पर क्या इस न्यूमेरिकल में कि यू और वी पहले चूज करने पड़ेंगे, डायरेक्ट लोग नहीं अप्लाई कर सकते। क्यों? देखो सिंपली जैसे आपके पास स्टेटमेंट ये थी, ठीक है ना, कि मतलब यहाँ पर यू आपका ये था, तो कहने का मतलब इस तरीके से सही है। तो आप अगर कोई अगर यहाँ पर डायरेक्टली लॉग ले ले तो क्या होगा, अगर लॉग अप्लाई करोगे तो यहाँ पर वो चीज़ तंग करेगी, डायरेक्ट यहाँ पर प्रॉपर्टी नहीं अप्लाई होगी, यहाँ पर प्रॉपर्टी नहीं अप्लाई होगी कहीं, मतलब कोई इस यहीं पर प्रॉपर्टी अप्लाई कर दे वो चीज़ गलत है। तो इस वजह से सबसे पहले यू अलग से मानना पड़ेगा, वी अलग से। मेन बात ये भी है इस न्यूमेरिकल में सीखने की। तो इस तरीके से, और ये बच्चों वाली चीज़ कैलकुलेशन है, जितनी फास्ट होगी उतना ही बेस्ट है, ठीक है ना। और ये हर कैलकुलेशन मतलब देखो यहाँ पर हम डायरेक्ट छोटे छोटे फॉर्मूले पुट कर रहे हैं, कहने का मतलब ये वाला सही है। तो इस तरीके से वो आप quick revision वाली प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लेना डिफ्रेंसिएशन की, या फिर वहाँ जो डिफ्रेंसिएशन की प्लेलिस्ट है वहाँ से कुछ न्यूमेरिकल चेक कर लेना, ठीक है ना। यहाँ पर डायरेक्ट कैलकुलेशन की हुई है और कुछ भी नहीं, ठीक है ना। हर चीज़ मतलब स्पेशल हर छोटे छोटे पॉइंट भी बताए थे जब बेसिक चीज़ें डिस्कस हुई थी आपके साथ, तो सारी चीज़ें वहाँ से आप चेक कर सकते हो। तो इस तरीके से सही है। तो बस इस तरीके से। और एक ये छोटी बात पता होनी चाहिए, जैसे आपने अगर लॉग स्क्वायर एक्स लिखो या फिर ये लिख दो, एक मतलब अब तक, ठीक है ना, इस तरीके से। लेकिन ये रिजल्ट किसके बराबर नहीं होगा, कभी ये कर दो कि लॉग का भी स्क्वायर एक्स का भी स्क्वायर, गलत है, ठीक है ना। इन वर्डों का मतलब पता होना चाहिए। लॉग तो कोई फंक्शन है और ये एक्स उस पहले सेट के एलिमेंट है। फंक्शन की नहीं डेफिनेशन पता आपको, फंक्शन एक मैपिंग है पहले सेट से दूसरे सेट, तो इसको डिफाइन इस तरीके से किया जाता है। एक्स क्या पहले सेट के एलिमेंट और वाई दूसरे सेट के एलिमेंट, तो यहाँ पर भी तो सेम बात होगी, लॉगरिथमिक भी तो एक फंक्शन है, तो इस तरीके से सही है। ये चीज़ लिखना गलत है। और साथ के साथ इस रिजल्ट को आप ये भी मत कर देना कि लॉग की मतलब एक्स का स्क्वायर कर दो, गलत है। यहाँ पर केवल और केवल फंक्शन का होल स्क्वायर है, ना कि वो अब आपके ऊपर मतलब पहले सेट के एलिमेंट को या फिर कोई पहले सेट के एलिमेंट हो जैसे डोमेन भी कहा जाता है, वो आपके ऊपर कितना मतलब कितनी चीज़ें आपने सीखी हैं डिटेल में। तो इस तरीके सारी चीज़ें आपको बताई थी, तो इस तरीके से तो ये आपका फाइनल आंसर रहेगा। तो इस तरीके से, ठीक है, इसी तरीके से हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल सोल्व कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SCRIBE कीजिए। तब तक के लिए thank you.